जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी तैयारी में बेहतरीन तरीके से लगे होंगे। रिसेंटली जो एग्जाम अभी पार हुआ है दोस्तों वन टू फिफ्थ का, यानी इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य का, उसमें जो है बौद्ध धर्म और जैन धर्म से जो है क्वेश्चन आपको देखने को मिले हैं। ऐसे में ये जो टॉपिक है आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा अपकमिंग एग्जाम के लिए, यानी आपका जो लेवल टू का एग्जाम जो प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर लेवल वन का रिमेनिंग एग्जाम जो बचा हुआ है, ये दोनों जो है अभ्यर्थियों के लिए जो है ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। इक्वली इंपॉर्टेंस रखता है बिकॉज इस टॉपिक से क्वेश्चंस बन रहे हैं तो आपके भी शिफ्ट में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो इस वीडियो में पूरे कवर अप करेंगे बौद्ध धर्म और जैन धर्म के सारे फैक्ट को, तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चैनल पर दोस्तों अगर फर्स्ट टाइम जुड़े हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। जैन धर्म की सबसे पहले हम लोग समझेंगे जैन धर्म में, तो जैन धर्म जो है उनके संस्थापक जो माने जाते हैं, जैन धर्म के संस्थापक ऋषभदेव को माना जाता है और इनका दूसरा नाम आदिनाथ भी है। ये प्रथम तीर्थ कर रहे हैं जैन धर्म के। इनका जो जन्म हुआ था अयोध्या में हुआ था और जिन शब्द का अर्थ होता है विजेता, ध्यान रखिएगा, और तीर्थकर शब्द का अर्थ होता है जो व्यक्ति दूसरे को मार्ग दिखाए उसे तीर्थकर कहा जाता है। और महावीर का जो जन्म हुआ था 540 ईसा पूर्व में हुआ था और कहाँ हुआ था? कुंडग्राम में हुआ था। ध्यान रखिएगा, एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ तेईसवें जैन तीर्थकर कौन थे? तो ये पार्श्वनाथ थे, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ चौबीसवें जैन तीर्थकर जो है रहे हैं कौन? महावीर रहे हैं। याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चंस बने हैं। महावीर का बचपन का नाम क्या था? तो महावीर का बचपन का नाम वर्धमान था। ये किस वंश से बिलोंग करते थे? तो ये इनका जो वंश था ये ज्ञात्रिक क्षत्रिय थे। किस वंश से थे? ज्ञात्रिक क्षत्रिय वंश से बिलोंग करते थे। इनके माता का नाम त्रिशला थी। एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो कि लक्ष्मीनी शासक चेतक की बहन थी। लक्ष्मीनी शासक चेतक की बहन थी महावीर की माता। वहीं उनके पिता की बात करें, महावीर के पिता, तो उनका नाम था सिद्धार्थ। महावीर की पत्नी का नाम था यशोदा। एक एक लाइन से क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों और ऐसे ही क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, बस आप पेशेंस रख के वीडियो को देखें। पुत्री का इनका नाम था अयोग्या, अयोगनिज्या, और इनको जो है प्रियदर्शिनी के नाम से भी जाना जाता है इनकी पुत्री को, जो कि इनका विवाह जो है जमाली के साथ हो गया था। ज्ञान प्राप्त इनका हुआ था महावीर का साल वृक्ष में, और जो कि रिजुपालिका नदी के तट पर था ये पेड़, यहाँ पे इनकी ज्ञान की प्राप्ति हुई। और इनका जो निधन हो गया था महावीर का बहत्तर वर्ष की उम्र में हो गया था, फोर्टी, फोर हंड्रेड सिक्सटी एट ईसा पूर्व में इनकी जो है निधन हो जाती है। साथ ही साथ एक बात ध्यान रखिएगा, महावीर को जो है जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक माना जाता है, तो इस बात को भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन अगर पूछ ले कि जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक कौन है, तो आप लोग टिक कीजिएगा महावीर पे।
साथ ही साथ इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा, महावीर के तीन रत्न थे, समयक ज्ञान, समयक ध्यान, समयक आचरण। ये तीन इनके जो है त्रिरत्न रहे हैं। और इन्होंने पंच महाव्रत दिए, अहिंसा, सत्य, असत्य। असत्य का मतलब होता है चोरी करना। अप, अपहरी, यहाँ पे देखिएगा, अपरिग्रह अपरिग्रह का अर्थ होता है संपत्ति अर्जित करना और लास्ट में आता है ब्रह्मचार्य। इन्होंने ये पाँच महाव्रत दिए थे, तो इसको ध्यान रखिएगा। प्रथम उपदेश महावीर ने कहाँ दिया था? तो ये आपका राजगृह के जो है विपुथल पहाड़ी में दिया था इन्होंने। और इनके प्रथम शिष्य का नाम था जमाली, जो उनके खुद के दामाद थे। प्रथम भिक्षुणी प्रथम भिक्षुणी का नाम था चंदना और धर्म का प्रचार इन्होंने प्राकृतिक भाषा में, प्राकृत भाषा में दिया था। साथ ही साथ दक्षिणी जैन को दिगंबर कहा जाता है और मगध जैन को श्वेतांबर कहा जाता है। इसके साथ साथ क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि दूसरा तीर्थकर कौन थे जैन धर्म के? तो अजितनाथ थे, जिनका जन्म अयोध्या में हुआ था। और तीसरा तीर्थकर के नाम पूछ ले कि जैन धर्म के तीसरे तीर्थकर कौन थे? तो संभवनाथ थे, जिनका जन्म जो है श्रावस्ती में हुआ था। और चौथा जैन धर्म, जैन तीर्थकर कौन थे? तो उनका नाम था अभिनंदन नाथ, जिनका जो है जन्म अयोध्या में हुआ था। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ जैन धर्म के साहित्य को आगम कहा जाता है और ग्रंथ को जो है अर्धमगधी कहा जाता है। तो इस फैक्ट को भी ध्यान में रखिएगा। तो एक एक लाइन यहाँ पे इंपॉर्टेंट था दोस्तों, ध्यान रखिएगा। ये आपका जो है कंप्लीट हो जाता है जैन धर्म, इससे बाहर जैन धर्म से क्वेश्चंस आपको नहीं देखने को मिलेंगे। चलिए आप बौद्ध धर्म की बात कर लेते हैं। बौद्ध धर्म के संस्थापक थे गौतम बुद्ध। इनका जन्म जो हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। कहाँ हुआ था? तो लुबनी गांव में हुआ था, लुम्बनी गांव में कपिल वस्तु में हुआ था। इनके पिता का नाम शुद्धोधन था और समाज शाक्यगण के प्रधान थे उनके पिता। माता का नाम जो है महामाया थी और जो कि कोलिंगन की राजकुमारी थी। बौद्ध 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 जी का जो है, गौतम बुद्ध जी का पत्नी का नाम यशोधरा था। उनके पुत्र का नाम राहुल था और उन्होंने गृह त्याग कर दिया था 19 वर्ष के उम्र में। ध्यान रखिएगा, एक एक लाइन इंपॉर्टेंट है, यहीं से क्वेश्चन आपका फ्रेम हो जाएगा। तप स्थल जो इनका था रुबेला रुबेला नदी के निरंजना नदी के तट पर इन्होंने जो है जो है तट स्थल रखा था, अपना तप स्थल रखा था। यही इनकी ज्ञान ज्ञान की जो प्राप्ति हुई थी पैंतीस वर्ष की उम्र में ही हो गई थी। और महापरिनिर्वाण इन्होंने किया था चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। पहला उपदेश इन्होंने दिया था सारनाथ में, ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो गौतम बुद्ध का पहला उपदेश सारनाथ में दिया था। साथ ही साथ चार आर्य सत्य इन्होंने बताया, दुख, दुख समुदय, दुख विशेष और दुख निरोध ज्ञामिनी, ये जो है चार चीज़ें, चार आर्य सत्य इन्होंने बताया था। बौद्ध धर्म के त्रिरत्न क्या थे? तो बौद्ध धर्म के जो त्रिरत्न थे वो आपका बुद्ध, संघ और धम्म, ये जो है इनके तीन त्रिरत्न थे। बौद्ध ग्रंथ सुस्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म और त्रिपिटक, ये सब जो है बुद्ध धर्म, बुद्ध धर्म के जो ग्रंथ थे। और त्रिपिटक जो है ये भाषा पाली में लिखी गई थी, इसको भी ध्यान रखिएगा। बौद्ध ने उपदेश दिए किस भाषा में? तो पाली भाषा ने, भाषा में इन्होंने जो है उपदेश दिए थे। और बौद्ध धर्म का विभाजन जो हो गया, दो ग्रुप में इनका विभाजन हो गया था। एक का नाम हीनयान था, दूसरा का नाम महायान था। और कनिष्क के शासनकाल में ये विभाजन हुआ था, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। चतुर्थ बौद्ध समिति पूछ लिया जाता है, यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है। तो चतुर्थ बौद्ध समिति की बात करें तो कुंडलवन में हुआ, जो कि कश्मीर में पड़ता है। उस समय के अध्यक्ष जो थे उद्बोध चतुर्थ बौद्ध संगति के, वो थे वसुमित्र। उपाजक, उपा, उपाध्यक्ष थे आपका अश्वघोष, और शासनकाल था आपका कनिष्क का। तो ये मुख्यतः फैक्ट है, ध्यान रखिएगा। यहाँ हिन, हीनयान का अर्थ हो जाता है उपदेशों और महायान का अर्थ होता है मूर्ति पूजा, तो इस बात को भी ध्यान दीजिएगा। तो ये आपका हो गया दोस्तों आपका जैन धर्म और बौद्ध धर्म से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट। तो अगर आप लोग इस वीडियो को बारीकी से देख लिए हैं तो डेफिनेटली इससे बाहर आपके क्वेश्चंस नहीं देखने को मिलेंगे, सारे एक एक लाइन इंपॉर्टेंट था। तो ये था दोस्तों डेडिकेटेड वीडियो जैन धर्म और बौद्ध धर्म से रिलेटेड। I hope so कि वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। Thanks for watching.